नमस्कार साथियों। साथियों, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको बताऊंगा कि हम घर में बैठे आयुर्वेदिक तरीके से घर की ही चीज़ों से कैसे हम अपने अनचाहे सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं और उसके लिए एक मेडिसिन तैयार कर सकते हैं, जिसका ना कोई खर्च होगा। ये आमतौर पर हर घर में अवेलेबल होती हैं। साथियों, आज जो नुस्खा मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसमें सिर्फ चार चीज़ों की ज़रूरत होती है और वो चार चीज़ें हैं। नंबर एक, नारियल का तेल। नंबर दो, कड़ी पत्ता। नंबर तीन, मेथी दाना और नंबर चार, प्याज। साथियों, सबसे पहले हम फ्राई पैन को धीमी आंच पर गर्म करेंगे और उसके अंदर नारियल का तेल डाल देंगे। नारियल का तेल को धीमी आंच पर पकते पकते जब थोड़ा लाल हो जाता है तो उसके अंदर हम मेथी दाना डाल देंगे और मेथी दाना को डालने के बाद जब मेथी दाने का रंग हल्का हल्का लाल होने लगता है तो उसको बाद हम उसके अंदर कड़ी पत्ते का रस डाल देंगे और फिर उसके बाद हम उसके अंदर प्याज का रस डाल के 10 मिनट तक हिलाते रहेंगे। उसके बाद हिलाने के बाद हम इसको घोल को नीचे उतार कर ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद हम एक किसी बोतल के अंदर, कांच की बोतल के अंदर इसको डाल लेंगे और डालने के बाद ये हमारे जो आयुर्वेदिक तरीके से जो हमारा सफ़ेद बालों को काला करने का तरीका वो तैयार हो जाता है। और फिर हम इसकी 10 मिनट तक अगर डेली रूटीन में चंपी करते हैं तो चंपी करने के बाद चमकीलापन, मजबूती और काला होना होने लगेंगे, जिससे हमारे जो बचपन में जो बाल थे उनकी तरह ये लहराने लगेंगे और आपकी जो खुशियाँ हैं वो आपके जीवन में लौट आएंगी। दोस्तों, आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना और लाइक करना, शेयर करना। धन्यवाद।